नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि India को नेक्स्ट जनरेशन का Fighter Jet Engine बनाना है, स्पेशली अपने A M C M K two और अन्य फाइटर जेट के लिए फ्यूचर के अपग्रेडेशन के तहत। ऐसे में दोस्तों बताया जाता है कि यूके की रोल्स रॉयस के साथ में भी उसकी बात चल रही है, फ्रांस की Safran के साथ में भी बात चल रही है और इसके अलावा अभी जनरल इलेक्ट्रिक जिसके मैक्सिमम इंजन्स का हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी तरफ से भी ऑफर आया था, या कहें कि अब वह टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर सकती है Fighter Jet Engine के लिए, क्योंकि यूएस की गवर्नमेंट की तरफ से उसे इसकी छूट मिल गई है। तो ऐसे में अब बताया जा रहा है कि India फ्रांस की Safran कंपनी के साथ में जा सकता है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ऐसा दिख रहा है कि India फ्रांस के साथ में जा सकता है next generation Fighter Jet Engine बनाने के लिए। स्पेशली India की जीटीआरई Safran के साथ में एक Fighter Jet Engine को को डेवलप कर सकती है, क्योंकि ऐसा जेन्स की रिपोर्ट के अंदर आया है, क्योंकि उसने कहा है कि India की Safran कंपनी के साथ में बातचीत को होते हुए बहुत समय बीत गया है, यानी अब ये किसी निर्णय पर पहुंचता दिखाई दे रहा है, क्योंकि कंटिन्यूअस डिस्कशन होता रहा है काफ़ी क्रूशियल पॉइंट्स के ऊपर, और अभी भी जो डिस्कशन चल रहा है उसमें बहुत सी महत्वपूर्ण बातों के ऊपर चर्चा की जा रही है। और फ्रेंच कंपनी Safran ने अब India की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट का Fighter Jet Engine को डेवलप करने के लिए अपना एक प्रपोजल भी सबमिट कर दिया है। और इस इंजन को गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट, जो India की डीआरडीओ की ही एक लैब है, उसके साथ में डेवलप किया जाएगा। और दोस्तों डीआरडीओ सूत्रों की माने अगर जेन्स की तरफ से, तो उसमें कहा गया है कि नेगोशिएशन बहुत ही प्रोग्रेस कर रही हैं, यानी कि बहुत ही स्पीड से आगे बढ़ रही हैं जॉइंट डेवलपमेंट के लिए। और ये भी पता लगता है कि ये जो नेगोशिएशन अभी हो रही है वो डेवलपमेंटल कॉस्ट के ऊपर, ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी के ऊपर, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के ऊपर और साथ ही एक्सपोर्ट राइट के ऊपर चल रही हैं। यानी कि दोस्तों इंजन टेक्निकली कैसा होगा और किस तरह की चीज़ें होंगी, ये सारी चीज़ें तय हो चुकी हैं, दोनों का साथ में जाना तय है। केवल अब यही डिसाइड किया जा रहा है कि India इसको एक्सपोर्ट कर सकता है या नहीं, उसके पास टेक्नोलॉजी कितनी आएगी और कॉस्ट के अंदर जो हिस्सा होगा India का, हालांकि वो मैक्सिमम होना है, लेकिन Safran की तरफ से कितना होगा, क्योंकि दोस्तों ऑफसेट के तहत भी फ्रांस को इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करनी होगी। और अभी Safran के official Indian defence minister Rajnath Singh ji से भी मिले हैं कुछ दिन पहले ही, तो ऐसे में माना जा रहा है कि ये डील होनी तय है। और Safran के सीईओ जीन पॉल एलेरे ने यह भी कहा था कि हमारी डिफेंस मिनिस्टर जी के साथ में जो मीटिंग हो रही है उसमें हम उन्हें अपने प्लान के बारे में अपडेट कर रहे हैं। तो ऐसे में दोस्तों कहाँ हम चर्चा करते थे कि कैसा Fighter Jet Engine होगा, क्या कॉस्ट आएगा, किसके साथ में होगी, तो अब लगभग कहा जा सकता है कि India बहुत ही करीब है इस Fighter Jet Engine को डेवलप करने के। धन्यवाद, जय हिंद।